तो मेरा कहना है कि जो भी राजनेता किसानों की जमीन की रक्षा करने की बात करेगा उस पर 24 गंटा मीडिया का आक्रमन शुरू हो जाएगा सब्सक्राइब अब यहाँ पर यह आपका SSB का है कानून के मुताबिक अगर यह जमीन इस्तिमाल नहीं की गई तो पांच साल के अंदर आपको वापिस मिल दे आनी चाहिए यह कानून है मगर यहाँ पे हिंदूस्तान की सरकार जमीन अधिकरन बिलके कानून को तोड़ रही है तो मैं यह आपके लिए जरूर पार्लिमेंट में उठा सकता हूं मैं यह गैरंटी नहीं दे सकता हूं कि मोदी जी उसके बारे में कुछ करें ना करें मगर मैं आपके लिए उठा तो सकता हूं और मैं आपको आश्वासन दे सकता हूं कि अगर हमारी सरकार आएगी तो एक दम यह जो आपका काम है हम करके आपको दे देंगे किसानों को चारों और से घेरा जा रहा है आपकी जमीन चीनी जा रही है आपसे जमीन ली जाती है अदानी जी जैसे बड़े-बड़े उद्योग पतियों को फ्री में तोपे जैसे गिफ्ट में दी जाती है दूसरी तरफ से खाद, बीज इन चीजों में आपसे आप पर डबाव डाला जाता है आपसे पैसा चीना जाता है और फिर नरेंद्र मोदी जी ने सबसे बड़ा काम करने की कोशिश की वो तीन कानून ले आए काले कानून ले आए और जो आपका था वो आपके नाप के सामने उन्होंने चीनने की कोशिश की अच्छी बात है कि देश के सारे के सारे किसान कड़े हो गए और वो पीछे नहीं हटे इसलिए आपकी मैं कह दूँ आपकी जान बज गई नहीं तो आप सब बरबाद हो जाते मेरी सोच है कि किसान देश की रीड की हट्डी है पिशक और अजीब सी बात है मगर अरब पतियों के 14,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 आर किसान का कर्जा माव नहीं करता है तो फिर उनका भी नहीं होना चाहिए एगatur तो जवाब आते हो आप कहते हो भी हमारा भी कर दो सरकार आप से कहते हैं तुम्हारा नहीं करेंगे तो न्या होना चाहिए अगर उनका हो रहा है तो फिर इनका भी हो और अगर इनका नहीं हो रहा तो फिर उनका ना हो सही बात है तो मेरी सोच है कि हिंदुस्तान के हर नागरिक की कम से कम प्रोटेक्शन होनी चाहिए मतलब पिछले चुनाओं के पहले हम एक योजना लाए थे नियाई योजना जिसमें हमने कहा था हर गरीव व्यक्ति के बैंक अकाउंट में चाहिए वो मजदूर हो किसान हो हर परिवार के बैंक अकाउंट में हम कम से कम सरकार कम से कम पैसा डालेगी डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा डालेगी तो अगर हम किसानों की रक्षा नहीं करेंगे अगर हम किसानों की रक्षा नहीं करेंगे चाहे वो MSP की बात हो कर्जा माफी के बात हो सही दाम दिलाने की बात हो अगर किसान को यह नहीं लगेगा कि देश की सरकार हमारी रक्षा कर रही है तो देश आगे नहीं बढ़ सकता है और आज सच्चाई है कि जो किसान के दिल में जो डर है कि उसको सरकार मिटा नहीं पा दिए और किसान हमने सरकार पे पूरा पूरा भरोसा खो दिया है कि मगड़ मैं आपको यहां यह कहने आया हूं कि हमारी कोशिश रहेगी कि जो आप भरोसा खोए है वह एक बार फिर आप हमारी सरकार पर भरोसा करें और हमने देखे हम मैं मैं खोकले शब नहीं बोल रहा हूं मैं खोकले शब नहीं बोल रहा हूं 72,000 करोर रुपए किसान का हमने कर्जा मात किया था याद रखिया आप सही जमीन अधिकरन बिल हम लाए थे 36 गड़ में जब हमारी सरकार थी राजस्तान में हमारी सरकार थी हम किसानों को सही दाम देते थे तो हमने काम करके दिखाया है और आने वाले समय में भी हम काम करके दिखाएंगे कि यह जो आपने यह जो आपने सवाल उठाया है मैं इसके बारे में पार्लमेंट पर बोलूँगा और मैं आपको गैरंटी देता हूं जैसे हमारी सरकार आएगी हम कानून को यहां लागो करते हैं दानिवार